हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी shakkar pare बनाने की रेसिपी। अगर आप इस मेथड से बनाएंगे तो shakkar pare बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनकर तैयार होंगे और आप हर बार इसी मेथड से बनाना चाहेंगे। तो देर किस बात की है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। shakkar pare बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया 250 ग्राम maida. मैदे को हमने छान रखा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी या रिफाइंड ऑयल, जो भी आपके पास है आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और हमें इसे अच्छे से मैदे में मिला देना है और ये मिलाना बहुत ज़रूरी है, इसी से जो shakkar pare हैं खस्ता बनेंगे। बस हमें हाथों की हेल्प से इसे अच्छे से मैदे में मिला देना है और फिर इसके बाद हमें हाथों में उठाकर देखना है। अगर ये हाथों में अच्छे से ऐसे उठ रहा है तो समझिए कि जो आपने मोइन इसमें डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम डो तैयार कर लेते हैं। डो तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर 1 कप थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है और अब हम थोड़ा थोड़ा सा पानी यूज़ करके डो को तैयार कर लेते हैं। एक साथ पानी यूज़ नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा करके ही पानी को यूज़ करना है। अगर आप एक साथ पानी को यूज़ करेंगे तो जो डो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और जो shakkar pare हैं वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो बस थोड़ा थोड़ा सा पानी यूज़ कीजिए और आप देख सकते हैं डो बहुत ही आसानी से तैयार हो रहा है। अच्छे से हाथों से मसलते हुए डो को तैयार कर लेना है। डो में बिल्कुल भी करेक नहीं होनी चाहिए और डो तैयार हो चुका है। अब हम इसे 5-10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। डो तैयार करने में 1 कप से भी पानी थोड़ा बच गया है। ढक्कन से इसको बंद कर देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम shakkar pare बनाने स्टार्ट करेंगे। जैसे रोटी के लिए पेड़ा लेते हैं, सेम उसी तरीके से हमें एक पेड़ा लेना है और उसे चकला बेलन की हेल्प से बेल देना है। बहुत ही ईज़िली ये बेले जाते हैं। हमें इसे बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बेलना है और ना ही मोटा बेलना है। बस आप देख सकते हैं ये मीडियम है, हमें इतना ही इसे बेलना है। अब हम इसको नाइफ़ की हेल्प से कट करेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से इसे कोई भी शेप दे सकते हैं, जो आपका मन चाहे आप उसे शेप दे सकते हैं।
सभी शक्कर पारे तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। कढ़ाई में ऑलरेडी रिफाइंड ऑयल गरम है। अब हम गैस को लो कर देंगे और शक्कर पारों को इसमें डाल देंगे। हमें तेज़ आंच पर शक्कर पारों को नहीं फ्राई करना है, वरना शक्कर पारे जो हैं ऊपर से तो फ्राई हो जाएंगे बट ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। हमें लो फ्लेम पर ही इनको फ्राई करना है। एक तरफ से सीखने के बाद इसे पलट देना है और हल्का सा ब्राउन कलर होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। सभी शक्कर पारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे 250 ग्राम चीनी। हमने maida 250 ग्राम लिया था तो हम चीनी भी 250 ग्राम ही लेंगे, यानी जितना maida उतनी ही हमें चीनी यूज़ करनी है। और चीनी का आधा हमें पानी लेना है, यानी एक कटोरी हमने चीनी ली है तो हाफ कटोरी हम पानी ले लेते हैं और इसे हल्की सी चिपचिपी होने तक पकाना है। चाशनी हल्की सी चिपचिपी होना शुरू हो चुकी है और अब हम जो हमने शक्कर पारे फ्राई किए हैं वो सब इस चाशनी में छोड़ देने हैं और कम से कम 3 मिनट के लिए हमें इसे इसी में डुबाकर गैस को ऑन करके रखना है और अच्छे से पका लेना है। बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है, बस 3 मिनट के लिए हमें इसे चाशनी में पका लेना है ताकि जो चाशनी है वो शक्कर पारों के अंदर तक पहुंच जाए और इससे शक्कर पारे बहुत ही टेस्टी बनेंगे। अब हम एक खुले बर्तन में इनको निकाल लेते हैं और जो चाशनी को है उसे ऊपर से डाल देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। ये चाशनी जो है सूख जाएगी तो इनका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। चाशनी शक्कर पारों के ऊपर आप देख सकते हैं सूख चुकी है और इनका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है और ये मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं। आप इसको त्यौहार पर बनाइए और आपका मन चाहे आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। एक महीना भी ये ख़राब नहीं होंगे और इनका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपके शक्कर पारे कैसे बने। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। Bye bye.